कभी कभी बिन यतन के ही और घर आंगन में हरियाती है कभी लाख यतन करने पर भी ये तुलसी मुर्जा जाती है मैं बात कर रहा हूँ तुलसा मैया की जो घरगर होती है कि तुलसी से सदा ही नेह रहा उस्मा धव मदन मुरारी का और ये तुलसी का रूप है ये नारी समान करो इस नारी का देखिये जो कल चार या पांस तारिक में हमारे डीके भाई हजियापुर से चलकर हमारे बीच आए हैं एक बार जोरदार ताली डीके भाई के लिए तो बज़ा दो सम्मिर भाई इतनी दूर से चलकर आपका प्रोग्राम जो आज का प्रोग्राम है ये कल यूटूब पर दिखाया जाएगा और बताया कि बिन भाई के दुनिया में देखो अरे कोई योग तलक नहीं लगता है बिन तुलसी के ठाकुर जी का कभी भोग तलक नहीं लगता है चार रिस्ते इस गीत में है चार रिस्ते कि भक्ती के रंग में रंगे भक्ती के भाव में रंगे जीवन के रूप अनूप मा बहन बेटी बहू नारी के चार है रूप चार रूप है एक औरत को हम चार रूपों में देखा करते हैं एक सरप्रथम जिसने हमें जनम दिया है जनम देने वाली मा और दूसरी जो हमारी धरम पत्नी होती है बेटी और बहन आईएगा चलते हैं इस प्रथन के बाद्ध हम से कि माली को चमन का ध्यान न हो तो बुल बुल कैसे चहकेगी दीके भाई कि माली को चमन का ध्यान न हो तो ये बुल बुल कैसे चहकेगी और जहानारी का सम्मान न हो कि जहानारी का सम्मान न हो और वहाँ तुलसी कैसे बहकेगी जहानारी का सम्मान न हो तुलसी कैसे बहकेगी नारी का सम्मान न हो और जहानारी का जहानारी का सम्मान ना हो वह अतुल सी कैसे महकेगी जानाई आजम मानि लाओ गुल गुल कैसे महकेगी पहला रिस्ता सौंबिर भाई जो हमें जनम देती है माग क्या बताया करतब परायन हो बेटा करतब परायन हो बेटा वो एक मिलेगा लाखों में और जिसने न कभी आने दिये हो आसुमा की आखों में जिसने न कभी आने दिये हो आसुमा की आखों में जिसने न कभी आने दिये हो आसुमा की आखों में सुद्गो मा की पहचान न हो अगर बेटे को अपनी मा की पहचान नहीं है कि जिस माने हमें जनम दिया है हम उसका उपकार चुका नहीं सकते है कहाए किसी ने माबाद की एक तमन्ना होती है कि हमारा बेटा हमारा बेटा सर्वन कुमार की तरह होना चाहिए लेकिन आज कल के बेटे कैसे है खेती जब सूख जाए दिल जब दूख जाए सूखा के बाद बरसात किसे काम की और खेती जब सूख जाए दिल जब दूख जाए सूखा के बाद बरसात किसे काम की और वक्त पेना आमें पास जूटो देखा में साथ अपनों की जूटी इमदाद किस काम की पीठ पीछे करें घात मीठी मीठी करें बाग और देती ना दिखाई वो फरियाद किस काम की अगर बात आपके दिल को छूजाए तो ताली जरूर बजा दे ना भाई साथ सोल से हाथ निकाल के और देती ना दिखाई भरियाद किस काम की माता पिता के जो आसू ना पहुँच सके तुम ही बताओ वो ओलाद किस काम की तुम ही बताओ ओलाद किस काम की किसी लिए सुद्ध को मा की पहचान नहो तो दिल में अगनी देहकेगी सुद्ध को मा की पहचान नहो तो दिल में अगनी देहकेगी और जहां मैया का जहां जननी का जहां मैया का सम्मान नहो तुलसी कैसे महेंगेगी क्या बात है दूसरे बंद में बनवारी बहाँ से दूसरे बंद में बताया है जो सत्य साधना सयम से अब नमबर आया पत्नी का जो सत्य साधना सयम से सिंदूर को साधे रहती है कितनी पावन है ये पत्नी कितनी पावन है ये पत्नी जो पत्नी को परमेश्वर कहती है कितनी पावन है ये पत्नी पत्नी को परमेश्वर कहती है कितनी पावन है ये पत्नी परमेश्वर कहती है हमारे अंदर औरत का सब्मान नहीं है पुरातन काल से संसार में डीके भाई औरत को पैर की जूती समझा जाता है लेकिन सत्त वो नहीं है सत्त क्या है इस नारी ने नरको जनम दिया सत्त पर गौर करना आपके दिल के अरपार हो जाएगी एक एक लाई इस नारी ने नर को जनम दिया आ चल मैं लेकर पला दिया और संतान की देकर सोगाते इस बंस को आगे बढ़ा दिया इस वर्च तो आगे बढ़ा दिया और हर मार सही दुदकार सही निज घोट खुसी का गला दिया अपनी खुसी की परवा नहीं की बच्चे की खुसी की खातर अपनी खुसी त्याग देती है मा खुद गीले में सोती है और बच्चे को सूखे में सुलाती है उस नारी को ये मनुष्चे कितना दुख देता है हर मार सही दुदकार सही निज घोट खुसी का गला दिया और इस नर ने ऐसी नारी के साथ क्या किया निज घोट खुसी का गला दिया इस नर ने ऐसी नारी को हातों से जिन्दा चला दिया कितनी पावन है ये बतनी पति को परमेश्वर कहती है और पति के दिल में इस्थान ना हो तो गम गर्दिस में देहकेगी जी तु भाई पति के दिल में इस्थान ना हो तो गम गर्दिस में देहकेगी और जहां पतनी का सम्मान न हो जहां पतनी का सम्मान न हो वहां तुलसी कैसे महकेगी जहां पतनी का सम्मान न हो वहां तुलसी कैसे महकेगी और समे का भाल दीसरे बंद में कमी ने बहुती सुन्दर बात लिखी है और इस्ता आया बहुती पवित्र पवर आहे इस्ता माना जाता है अधिनी बहुती है पर हर भाई को एक बहुती चुचुक निश्तर दिए पीहर को छोड़ ससुरा लिगई लेकर के खुसियों का गहरा माबाप ढूड़ती भाईयों में सुन्दर सी प्यारी ये बहरा माबाप ढूड़ती भाईयों में लेकर के खुसियों का गहरा माबाप ढूड़ती भाईयों में मासुम सी प्यारी ये बहरा और भाईयन के अधर मुस्कान नहो अगर बहन ससुरालते आती है उसके माता पिता नहीं है चल बसे है तरवाजे पर आकर एक दिल में भाव होता है एक दिल में तमन्ना होती है अगर भाई के चहरे पर मुस्कान नहीं देखती भेषन तो उस घर में जाने को इस घर में पली बड़ी है उस घर में जाने को हिम्मत नहीं पड़ती है क्या बात है सुधिर भई जोड़ दरता लिए एक बार बताया भाईयन के अधर मुस्कान ना हो तो मिलन को कैसे चहकेगी और जहां भाई का जहां बहना का समान ना हो वहां तुलसी कैसे चहकेगी जहां बहना का समान ना हो वहां तुलसी कैसे चहकेगी अब अन्तिम बंद भजन अच्छा लग रहा सुम्मीर भाई समझ मैं आ रहा एक एक सब सुनते रहिएगा और मेरा दावाई सुम्मीर भाई सुनकर के एक वर्स तक याद रखोगे कम से कम कहां कोई गीत गया गया अन्तिम बंद में जिनोंने ये गीत लिखा है अपनी कलम से बताया उन्होंने चौथा रिस्ता बेटी का रामबीर के अर्मानों में रहे हिर्दे का कोना है बेटी इसे संसकार और लक्षन दो तो आंगन का खिलोना है संसकार और लक्षन दो तो आंगन का खिलोना है बेटी सम्मान से कन्यादान न हो सम्मान से कन्यादान न हो अस गुन में आखिये लेहे के और जहां बेटी का सम्मान न हो जहां बहुओं का सम्मान न हो जहां नारी का सम्मान न हो जहां माता का सम्मान न हो वह तुलसी कैसे में नहीं देहेगी जोड़ार दाने एक वार सुधिर भईया के लिए कहते सच्चे दरवार की महामाई के प्यार की देखो